बात panchkula की, जहाँ पर computer शिक्षकों पर पुलिस ने lathicharge किया। जी हाँ, हाउसिंग बोर्ड के पास computer शिक्षकों पर पुलिस ने lathicharge किया है, जिसमें सात शिक्षक घायल हो गए। इसमें एक महिला मौके पर ही बेहोश हो गई। जिस दौरान ये धक्का मुक्की का काम पूरा चल रहा था, उस दौरान एक महिला घायल हो गई। ये फंड रिपब्लिक के सामने की घटना है, जब computer शिक्षक अपने घोषित कार्यक्रम के तहत सीएम हुड्डा के निवास का घेराव करने Chandigarh की तरफ कूच कर रहे थे। उसी दौरान उन्हें हाउसिंग बोर्ड के करीब फंड रिपब्लिक के पास रोका गया। इस दौरान उनकी पुलिस से झड़प हुई और जिसमें पुलिस ने उनके ऊपर lathicharge भी किया, जिसमें सात शिक्षकों के घायल होने की खबर है। इसमें एक महिला, जो महिला शिक्षक थी, उस धक्का मुक्की में वो बेहोश हो गई, जिसे बाद में हॉस्पिटल ले जाया गया। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं computer शिक्षकों का प्रदर्शन। काफी दिनों से ये panchkula में शिक्षा सदन के बाहर धरना प्रदर्शन कर रहे थे। अपनी मांगों को लेकर इनका प्रदर्शन जारी था। सीएम हुड्डा से कई बार गुहार लगा चुके थे और जब वहां से कोई आशा के मुताबिक उन्हें जवाब नहीं मिला तो इन्होंने आज सीएम हुड्डा के Chandigarh में स्थित आवास का घेराव करने का ऐलान किया था, जिसका घेराव करने जा रहे थे। इसी दौरान उन्हें रोका गया और पुलिस का lathicharge हुआ, जिसमें सात शिक्षक घायल हुए और एक महिला शिक्षक बेहोश हो गई। ज्यादा जानकारी के लिए बात करते हैं अपनी संवाददाता प्रियंका नेगी से, जो सुबह से इस प्रोसेशन को कवर कर रही थी। प्रियंका, ऐसे क्या हालात पैदा हुए जो पुलिस को lathicharge करना पड़ा?
जी रूपक, जिस तरह से computer सहायक संघ लगातार दस दिनों से आमरण अनशन पर बैठे थे, इनकी मांगे उसके बाद भी किसी ने नहीं सुनी थी, तो इनका इन्होंने आज ये फैसला किया था कि ये सीएम हाउस जाएंगे Chandigarh panchkula से पैदल चलते हुए। तो रास्ते में उनको काफी जगह रोका गया, उसके बाद बावजूद वो बढ़ते गए। एफआर के पास काफी सारे बैरिकेड्स लगाए गए। जब इन्होंने बैरिकेड्स को तोड़ के आगे बढ़ने की कोशिश की तो ऐसे में पुलिस को वहां पे lathicharge करना पड़ा, जिसमें पुरुष अध्यापकों के साथ महिलाएं भी घायल हुई, तो जिनमें से कुछ को हॉस्पिटल भी ले जाया गया। उसके बाद वहां पे जो ओएसडी है, सीएम ओएसडी, वो वहां शादीलाल कपूर, वो वहां पे पहुंचे और उन्होंने उनको एक आश्वासन दिया कि सात जुलाई को उनकी सीएम के साथ वो मीटिंग करवा देंगे और मीटिंग में उनकी बातों को सुना जाएगा। उसके बाद आगे फैसला लिया जाएगा कि जो उनकी तीन मांगे हैं, जिसमें पहला उन्होंने कहा है कि निजीकरण को समाप्त किया जाए, दूसरा छब्बीस महीनों से जो उनकी वेतन इनको वेतन नहीं मिला है वो वेतन इनको दे दिए जाएंगे, और तीसरा जो इन्होंने कहा था कि जो इनका शोषण हो रहा है, पंद्रह पंद्रह हजार जो मिनिमम वेतन की वो बात कर रहे थे, इन सब बातों पर उस दिन डिस्कस की जाएगी, बहस की जाएगी। तो इस इस सब बातों को आश्वासन को दिए जाने के बाद ही टीचर्स ने अपना जो रोष प्रदर्शन है उसको वहां पे समाप्त किया और वापस वो panchkula के शिक्षा सदन में चले गए। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रियंका इस तमाम जानकारी के लिए। तो आज फंड रिपब्लिक हाउसिंग बोर्ड के करीब फंड रिपब्लिक के पास ये lathicharge हुआ, जिसमें सात शिक्षक घायल हो गए और एक महिला शिक्षक बेहोश हो गई धक्का मुक्की के दौरान ही। तमाम शिक्षक सीएम हुड्डा के आवास का घेराव करने Chandigarh की तरफ कूच कर रहे थे, लेकिन वहां पर बैरिकेड लगाकर, लगाकर पुलिस ने इन्हें रोका और इसी दौरान धक्का मुक्की हुई। हालांकि सीएम के ओएसडी ने उन्हें आश्वासन दिया है कि वो सात जुलाई को सीएम हुड्डा से उनकी मीटिंग करवाएंगे, वहां पर वो उस मंच पर वो अपने विचार रख सकते हैं।
उधर हरियाणा की शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल ने computer टीचरों से अपना धरना खत्म कर काम पर लौटने को कहा है। भुक्कल ने कहा कि ऐसा नहीं करने पर शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि computer शिक्षकों, computer लैब सहायक संघ और पीजीटी प्राध्यापकों की जायज मांगे मान ली जाएगी। हालाँकि शिक्षा मंत्री ने कहा कि निजीकरण को खत्म करने की मांग पूरी नहीं की जा सकती। वहीं केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति ईरानी द्वारा computer टीचरों की मांग को लेकर उन्हें पत्र लिखे जाने की बात को भुक्कल ने गलत बताया। उन्होंने कहा कि उन्हें ऐसा कोई भी पत्र नहीं मिला है।
हरियाणा में इन दिनों विभिन्न विभाग के टीचरों द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। काफ़ी सारी टीचरों की काफ़ी सारी मांगे हैं। हमारे साथ अभी हरियाणा की शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल जी है, इनसे पूछते हैं Computer Teachers का जो धरना चल रहा है, आप क्या कहते हैं? जो निजीकरण की बात कर रहे हैं उस तो वो कहाँ तक सही है वो बात?
देखिए, ये computer जो लेक्चरर्स हमारे Computer Teachers भर्ती किए गए वो हाई पावर परचेज कमेटी के एक टेंडर के माध्यम से कंपनीज़ को अलॉट हुए। उन कंपनीज़ ने सीडैक के माध्यम से एग्ज़ाम लेने के बाद इन टीचर्स को रखा है और पहले बहुत पहले दो ढाई हज़ार सैलरी इनको मानदेय मिलता था, जिसको बढ़ाकर करीबन हमने चौदह हज़ार किया और बारह हज़ार कट कटा कर इनको मिल रहा है। और ये कंपनी के एम्प्लॉय हैं और कंपनी के साथ ही हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ था। आ, क्योंकि इनकी शिकायत है कि बहुत समय से सैलरी नहीं मिली, जो कि हम इनको दिलवा रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट कंपनी के खिलाफ कुछ सिक्योरिटी कंपनी ने ले ली थी, जो कि हमने कहा है रिफंड करने के लिए। मीटिंग हमारी हो चुकी है, हम लोग अतिशीघ्र फैसला लेने वाले हैं। कॉन्ट्रैक्ट हमारा हम टर्मिनेट कर रहे हैं सभी कंपनीज़ के साथ, उनको हमने शोकॉज नोटिस दिया है, मीटिंग उनके साथ हुई है। मैं तो अब computer लेक्चरर से एक बात, teacher से ये बात कहना चाहूँगी, अब वो ये राजनीति छोड़कर अपने स्कूलों में शिक्षा के मंदिर हैं जहाँ के लिए उनको नियुक्त किया गया है, वो आ जाएँ और अपनी जिम्मेवारियों को अच्छे ढंग से निभाएं, नहीं तो हम उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे और वो लोग इसको राजनीतिक स्टंट के रूप में भी ना लें। और जब उनकी पूरी तरह से सुनवाई हो रही है, हम लोग बातचीत कर रहे हैं, तो उनको जंतर मंतर या इस तरह के कार्य करने की आवश्यकता नहीं है। जो भी उनकी जायज़ मांगे हैं हम लोग उनको पूरी तरह से मानने के लिए इस समय तैयार है, क्योंकि वो रेगुलर तौर पर सरकार के कर्मचारी नहीं हैं, लेकिन जहाँ तक उनकी सैलरी और सिक्योरिटी का है उसका हम लोग अतिशीघ्र जो है वो निपटारा कर देंगे।
Computer लैब सहायक संघ की भी यही मांग है कि उनको 26 महीने जो सैलरी नहीं मिली है वो दी जाए, और साथ में निजीकरण को बार बार वही वो भी यही चीज़ दोहरा रही कि निजीकरण को।
देखिए, आगे से जो भर्ती की जाएगी उसमें विचार कर लिया जाएगा, लेकिन जो पुरानी भर्ती हुई है वो कंपनी और कंपनी के माध्यम से हुई है, जिनको हम ब्लैक लिस्ट कर चुके हैं, और इनकी जो सैलरी है लेबर कोड के माध्यम से हम लोग जो है वो देने की कोशिश करेंगे।
इसके अलावा मैम जो पीजीटी के टीचर्स हैं जो का, काफ़ी दिनों से शिक्षा सदन के बाहर धरना दे रहे हैं, चाहे वो डीम्ड यूनिवर्सिटी वाले हो फिर दूसरे, उनके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की सात आठ यूनिवर्सिटीज़ के लिए हमने जो है कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी। कमेटी के मेंबर्स हमारे जाकर वहाँ से रिपोर्ट ले आए हैं। पाँच छः यूनिवर्सिटीज़ की रिपोर्ट हमारे पास आ गई, दो यूनिवर्सिटीज़ की बाकी है। और यूजीसी गाइडलाइन के हिसाब से डीम्ड यूनिवर्सिटी स्टडी सेंटर नहीं चला सकती। ज़्यादातर हमारे जो शिक्षक भर्ती होने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं वो स्टडी सेंटर्स के हैं। उसके लिए हम लोग यूजीसी में भी हमारे अधिकारियों को भेज रहे हैं, क्योंकि करीबन शायद 23 जुलाई 2013 का पत्र उनके हमारे पास है। अगर कोई Latest गाइडलाइन आई होगी तो उसके हिसाब से, नहीं तो जिनके जायज़ हैं और यूनिवर्सिटी कैंपस हैं हम उनको नियुक्ति दे देंगे।
इन पीजीटी प्राध्यापकों को ये कहना है कि हमें सिर्फ आश्वासन दिए जाते हैं पर नियुक्ति पत्र अभी तक नहीं दिया गया, तो आप इनको क्या कहना चाहेंगे, कितने टाइम तक?
आश्वासन के साथ साथ रोज ही चाहे 10, 15, 20 रोज नियुक्ति पत्र डल रहे हैं। गलत लोगों को नियुक्ति नहीं दी जाएगी, जो जायज़ है उनको नियुक्ति पत्र जो है वेरिफिकेशन के बाद हम लोग अतिशीघ्र जारी कर देंगे।
मैम, आपसे आखिरी सवाल, स्मृति ईरानी ने जो बात कही है कि उन्होंने लेटर आपको भी लिखा है और मुख्यमंत्री जी को भी लिखा है, क्या ऐसा है?
देखिए, जिस तरह से बीजेपी ने एक ऐसा माहौल क्रिएट करके पूरे देश भर में इस तरह की बात कही और सम्मानित हमारी मंत्री हैं, एचआरडी मिनिस्टर हैं सेंटर की, और मैंने उनको मीडिया के माध्यम से कहते हुए सुना भी और अखबार में पढ़ा कि उन्होंने मुझे पत्र लिखा है, तो मैं स्वयं उस मीडिया के माध्यम से जो बात आई उसका मैंने स्वयं संज्ञान लेते हुए उनके ऑफिस में जो है फ़ोन किया, सेक्रेटरी से बात हुई, secretary government of India joint secretary से भी बात हुई। इस तरह का कोई भी पत्र माननीय मुख्यमंत्री जी के नाम या मेरे नाम कोई पत्र उन्होंने लिखा नहीं था। तो मैंने कहा था अगर ऐसा कोई पत्र लिखा भी है तो उसकी कॉपी दे दें ताकि हम उनको जवाब दे दें। तो ऐसा कोई पत्र उन्होंने हमें लिखा नहीं, लेकिन कल हमारे फ़ोन करने के बाद उन्होंने हमारे स्कूल एजुकेशन के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम मेरे ऑफिस में ज़रूर एक ज्ञापन जो बच्चों ने वहाँ पर सौंपा था उसकी कॉपी भेजी है और निर्णय लेने के लिए कहा है। हम लोग ऑलरेडी उस पर मीटिंग करके डिसाइड कर चुके हैं और उनको आज ही हम लोग उनके पत्र का जो है वो जवाब दे देंगे।
जी, हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हरियाणा की Education Minister Geeta Bhukal जी।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।